आपने देखा होगा कि कुछ लोग कोई भी काम पूरे आत्मविश्वास से करते हैं। आप उन्हें कोई भी चुनौती देंगे तो वे खुश होकर उसे स्वीकार करेंगे। कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी उन्हें घबराहट नहीं होती। ऐसे लोगों की पूरे जमाने पर धाक होती है। कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि दुनिया का इतिहास कुछ और नहीं है, वह सिर्फ उन मुट्ठी भर लोगों की कहानी है जिन्हें खुद पर यकीन था। दूसरी तरफ आपका सामना ऐसे लोगों से भी पड़ा होगा जो हमेशा आत्मविश्वास के अभाव से जूझते नजर आते हैं। वे चाहते हैं कि वे हमेशा बने बनाए रास्तों पर चलते रहें और उनके जीवन में किसी भी तरह के जोखिम का स्थान न हो। ऐसे लोगों के नाम इतिहास में दर्ज नहीं होते। कोई नहीं चाहता कि उसका व्यक्तित्व इसी तरह का आत्मविश्वास रहित व्यक्तित्व हो। दरअसल आत्मविश्वास का संबंध स्व या सेल्फ की अवधारणा से है। सेल्फ की धारणा मनोविज्ञान का एक महत्वपूर्ण प्रसंग है, जिसका सरल अर्थ है कि व्यक्ति की स्वयं अपने बारे में क्या राय है। सीधा सा नियम है कि अगर व्यक्ति की अपने बारे में राय अत्यंत सकारात्मक होगी तो वह आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा, और अगर खुद उसकी राय अपने बारे में सकारात्मक नहीं होगी तो वह आत्मविश्वास की कमी से जूझेगा। इसीलिए किसी भी व्यक्ति के आत्मविश्वास के स्तर को समझना हो तो उसके सेल्फ कंसेप्ट या सेल्फ इमेज को समझने की कोशिश करनी चाहिए। ज़्यादा महत्वपूर्ण सवाल यही है कि व्यक्ति की सेल्फ की धारणा कैसे बनती है। इस संबंध में प्रसिद्ध समाजशास्त्री चार्ल्स हटन कूले का एक अत्यंत रोचक कथन है। मैं वह नहीं हूं जो मैं समझता हूं कि मैं हूं। मैं वह भी नहीं हूं जो तुम समझते हो कि मैं हूं। मैं वह हूं जो मैं समझता हूं कि तुम समझते हो कि मैं हूं। I am not what I think I am. I am not what you think I am. I am what I think you think I am. इस भूल भुलैया जैसे कथन का सरल अर्थ यह है कि मेरी अपने बारे में छवि या धारणा इस बात से तय नहीं होती कि मैं अपने बारे में क्या सोचता हूँ। वह इस बात से भी तय नहीं होती कि बाकी लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, क्योंकि मैं वस्तुनिष्ठ रूप से यह जान ही नहीं सकता कि कोई दूसरा व्यक्ति मेरे बारे में क्या सोचता है। अपनी नज़र में मेरी छवि इस आधार पर बनती है कि मुझे दूसरों की निगाह में अपने प्रति कैसा भाव नजर आता है। अगर मुझे लगता है कि अधिकांश लोग मेरा सम्मान करते हैं तो मेरी नज़रों में भी मेरा सम्मान बढ़ जाएगा, और यदि मुझे लगा कि अधिकांश लोग मुझे महत्व नहीं देते तो धीरे धीरे मैं भी खुद को महत्वहीन समझने लगूंगा और अल्प आत्मविश्वास का शिकार हो जाऊंगा।
यहाँ दो और अवधारणाओं को समझने की ज़रूरत है, जिन्हें सिग्निफिकेंट अदर्स तथा जनरलाइज्ड अदर्स कहते हैं। इनसे पता चलता है कि व्यक्ति की सेल्फ इमेज बनाने में किसी व्यक्ति का कितना योगदान होता है। गौरतलब है कि किसी भी व्यक्ति की निगाह में सभी संबंधित व्यक्तियों का बराबर महत्व नहीं होता। कुछ लोग इसके लिए बेहद खास होते हैं, जिनकी नज़रों में गिरना वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, जिनकी नज़रों में उठने के लिए वह एड़ी चोटी का जोर लगाने को तैयार रहता है। इन व्यक्तियों को सिग्निफिकेंट अदर्स कहा जा सकता है। दूसरी तरफ तमाम ऐसे लोग भी हमारी ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं जिनकी राय हमारे लिए महत्व नहीं रखती। हमें इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि वे हमारे बारे में अच्छा सोचते हैं या बुरा। इन व्यक्तियों को जनरलाइज अदर्स कहते हैं। कहने की जरूरत नहीं कि व्यक्ति के आत्मविश्वास का स्तर मोटे तौर पर इस बात से तय होता है कि सिग्निफिकेंट अदर्स की उसके बारे में क्या धारणा है। हमें दो प्रयास निरंतर करने चाहिए। पहला तो यह कि हम अपनी सेल्फ इमेज को ना बिगड़ने दें, ताकि अति आत्मविश्वास या अल्प आत्मविश्वास हम पर हावी ना हो। और दूसरा यह कि जब कभी विकृत सेल्फ इमेज से जूझ रहे व्यक्ति को देखें तो अपने स्तर पर थोड़ी बहुत ऐसी कोशिश जरूर करें जिससे वह विकृति समाप्त या कम हो जाए। अल्प आत्मविश्वास से जूझ रहे व्यक्ति की बार बार प्रशंसा करें ताकि आपकी आंखों में अपना सम्मान देखकर उसे खुद पर भरोसा जमने लगे। और अति आत्मविश्वास से युक्त व्यक्ति को चोट पहुंचाए बिना थोड़ी बहुत उन चुनौतियों का एहसास कराएं जिनसे अभी तक उसका सामना नहीं हुआ है तथा इसी वजह से वह हवा में उड़ रहा है। अपने आत्मविश्वास को सही स्तर पर बनाए रखना भी जरूरी है, क्योंकि बिना आत्मविश्वास के कोई बड़ा काम संभव नहीं। बस यह ध्यान रहे कि आत्मविश्वास ज़रूरत से ज़्यादा ना हो। इसका उपाय यह है कि कभी-कभी अपने से श्रेष्ठ व्यक्तियों से मिलते रहें, कुछ महान लोगों की जीवनियां पढ़ते रहें, ताकि उनकी महानता की तुलना में अपनी लघुता का एहसास बना रहे। कभी-कभी अपने से कमतर व्यक्तियों से साथ भी तुलना करते रहना चाहिए, ताकि अपनी क्षमताओं पर भरोसा भी बना रहे। एक अच्छा उपाय यह भी है कि व्यक्ति ईमानदारी से अपनी डायरी लिखे, जिसमें वह सहज होकर खुद से बात कर सके, अपनी कमजोरियों को भी स्वीकार कर सके और अपनी उपलब्धियों पर इतरा भी सके। तो फिर आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।